अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to my YouTube channel FH2 classes. आज के इस वीडियो में हम लोग MAHA TAIT का जो 2017 का SET 2 है, 2017 में जो SET 2 है उसका MATHS का क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे। जो कि क्वेश्चन PAPER SOLUTION हम लोग कर रहे हैं उसमें जितने भी टाइम कंज्यूमिंग जो MATHEMATICAL क्वेश्चन है उसको मैंने आपसे प्रॉमिस की हूँ कि मैं आपको बाद में करवा दूँगी। तो आज हम लोग SET 2 का एक क्वेश्चन लेकर आए हैं यहाँ पर, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे कि किस तरह से जो इस तरह से अगर क्वेश्चन आता है तो इसको हमको कैसे सॉल्व करना है। ओके, तो देखिए चलो देखते हैं हम लोग इस क्वेश्चन को हमको किस तरह से सॉल्व करना है। अगर ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आता है तो आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है, बहुत ही आसान है इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। बस आपको यहाँ पर बेसिक ये आना चाहिए कि जो कसर वाले जो सवाल होते हैं यानी फ्रैक्शन जो होते हैं, फ्रैक्शन वाले जो सवाल होते हैं, जैसे अगर one plus one upon three अगर इस तरह से कुछ आ गया, या two plus two upon three, three upon three, जो भी अगर इस तरह से फ्रैक्शन वाले या कसर वाले सवालात अगर आपको हल करते आते हैं तो इस तरह के क्वेश्चन भी आप लोग आसानी से क्या कर सकते हैं, यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। अब आपको ऐसे जो क्वेश्चन है इनको सॉल्व करते टाइम कैसे जाना है, नीचे से जाना है आपको, यानी सबसे लास्ट में अपॉन में क्या दिया गया है आपको वो देखना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे लास्ट में अपॉन में क्या दिया गया है, यहाँ पर three plus one upon four. तो पहले हमको क्या करना है, three plus one upon four को हमको यहाँ पर सॉल्व करना है। तो हम three plus one upon four को यहाँ पर सॉल्व करके देखेंगे क्या है। देखिए three, sorry, three plus one upon four कहाँ से ली मैंने, ये जो लास्ट में आया है ना three plus one upon four, पहले हम उसको लेंगे। अब three plus one upon four अगर मैं करती हूँ तो मुझे कैसे करना है, सपोज़ हम लोग यहाँ पर डिनोमिनेटर यानी जो नसब नुमा है इनको एक जैसा भी कर सकते हैं, लेकिन उतना नहीं ना करते हुए हम क्या करेंगे, इसके अपॉन में या इसके ज-, अ, बटे में हम लोग एक समझेंगे और इसका हम लोग तिरछा ज़रब करेंगे। तो ये हो जाएगा तीन चौक बारह, बीच में जमा है तो यहाँ पर जमा लिखेंगे और एक को एक से ज़रब देंगे तो एक आएगा। और फिर हम क्या करते हैं, नीचे से नीचे की ज़रब देते हैं। ऐसे सवालात हल करने के लिए आपको कसर वाले सवालात या फ्रैक्शन वाले सवालात को किस तरह से हल किया जाता है वो आपको मालूम होना चाहिए। तो यह आ गया चार, यानी इसका जवाब क्या आ गया अभी हमारा तेरह बटे चार या थर्टीन अपॉन फोर, इसका हमारा आंसर आ गया। अब यहाँ पे देखिए थर्टीन अपॉन फोर हमारा आंसर यहाँ पर आ गया। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, किस तरह से बच गया, अब देखिए ये वन अपॉन यानी हमको नीचे से जाना है, ठीक है, हम लोग नीचे से ही पहले करते जाएंगे। अब ये थर्टीन अपॉन ये जो thirteen plus one upon four था ये तो पूरा हट गया, इसकी जगह पर हमारा क्या आ गया, अभी यहाँ पर हमने क्या हासिल किए थे, इसकी जगह पर हमको मिल गया था। यहाँ देखिए जो हमारा ये था, ये वाला जो था three plus one upon four, तो three plus one upon four की जगह पर हमने क्या हासिल किए थे, three plus one upon four का जब हमने सोल्यूशन किए थे तो हमको मिल गया था थर्टीन अपॉन फोर। अब ये three plus one upon four की जगह पर हमने थर्टीन अपॉन फोर रखी, यानी हमने इसको ऐसे लिए one upon thirteen upon four, कुछ इस तरह से हमने लिए इसको, बराबर। अब ये अगर हमने लिए तो इसको हम जब ज़र्ब में लेके जाएंगे तो ये एक ज़र्ब चार बटे तेरह या थर्टीन अपॉन फोर आ जाएगा, यानी अब ये आ गया हमारा फोर अपॉन थर्टीन आ गया, उल्टा हो गया। अब यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपके। अब क्या आया हमारा फोर अपॉन थर्टीन आया। ओके, यहाँ पर लिख देती हूँ मैं फोर अपॉन हमको थर्टीन हासिल हो गया। कहाँ तक हमने सोल्यूशन किए, यहाँ तक हम लोगों का सोल्यूशन हो गया। नीचे से ऊपर की तरफ जाना है। सबसे पहले हमने three plus one upon four को सॉल्व किए तो उसकी वजह से हमको मिला था थर्टीन अपॉन फोर। उसके बाद हम क्या किए, ये जो अप वन ऊपर अपॉन में है इसके साथ हमने one upon thirteen upon four लिए तो इसके ज़रिए हमको हासिल हुआ फोर अपॉन थर्टीन। रिपीट कर रही हूँ, कंफ्यूज ना हो, इतना समझ में आ गया होगा आपके। अब देखिए आगे क्या करना है। अब यहाँ पर हमारा क्या बच गया, अभी यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर ये जो ऊपर का वन है ये बच गया हमारा, ये वन प्लस ये जो साइड का वन है ये बच गया प्लस अब ये जो पूरा है ये वाला पूरा हमने सॉल्व कर लिए। ये पूरा सॉल्व करने के बाद हमको क्या मिला यहाँ पर फोर अपॉन थर्टीन मिला। क्या मिला यहाँ पर हमको, सॉरी यहाँ पर ये वन रिमेनिंग था, then यहाँ पर अपॉन में ये इधर साइड वाला वन था, then plus उसके बाद ये पूरा वाला हम लोगों ने सॉल्व कर लिए। इसकी जगह पर हमको क्या हासिल हुआ था, ये पूरा सॉल्व करने के बाद हमको मिला था यहाँ पर फोर अपॉन थर्टीन, कुछ इस तरह से मिला था। अब ये हमारा इतना बच गया। तो अब इसके लिए भी हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो नीचे वाला है, नीचे से ऊपर की तरफ ही हमको जाना है। ये जो नीचे वाला है यानी ये जो अभी हमको हासिल हुआ, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे कि इसका जवाब सॉल्व करने के बाद क्या आता है। तो देखिए मैं बार-बार कह रही हूँ, अगर इसके लिए आपको कसर वाले या फ्रैक्शन वाले सवालात हल करते आते हैं तो आपको ये क्वेश्चन हल करना ज़्यादा भी मुश्किल नहीं होगा, उसकी आप प्रैक्टिस कीजिए। मैं अभी यहाँ पर बता भी रही हूँ कि किस तरह से हल करते हैं। देखिए अब यहाँ पर ये प्लस आ गया, ओके। अब इसके नीचे कुछ नहीं है, हम समझेंगे इसके नीचे प्लस अपॉन में वन है। अब क्या करना है, जो प्लस या माइनस वाले फ्रैक्शन में सवालात होते हैं तो इनका हमको या तो नसब नुमा एक जैसा करना होता है या फिर हम इनका तिरछा ज़र्ब क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो नसब नुमा एक जैसा करने में टाइम जाता है तो हम लोग डायरेक्टली क्या कर लेंगे, यहाँ पर तिरछा ज़र्ब यानी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे।
तो तेरह को एक से देंगे तो ये आ जाएगा तेरह एक तेरह यानी थर्टीन वन ज़ा थर्टीन। बीच में जो एडिशन या सब्सट्रैक्शन यानी प्लस माइनस जमा तफरीक जो भी होंगी वो लगाना है। यहाँ पर जमा है, जमा लगा दी हमने। Then हमने चार को वन से मल्टीप्लाई करें तो यहाँ आ गया चार एका चार। फिर अपॉन में क्या लेना है, अपॉन में जो नसब नुमा है उनकी ज़रब करनी है, यानी तेरह एका तेरह ये यहाँ पर हासिल हो गया। अब देखिए तेरह और चार को जब हम जमा करेंगे तो कितना आता है, सत्रह। सत्रह बटे तेरह हमको यहाँ पर हासिल हुआ और ये जो ऊपर का एक है वो बच गया। यानी अब यहाँ पर इसको किस तरह से लिखेंगे हम लोग, इसको लिखेंगे वन अपॉन ये वन जो ऊपर का रिमेनिंग है ये वाला वन, उसके बाद ये जो बॉक्स मैंने बनाई हूँ इसको जो हमने सॉल्व की तो इसकी जगह हमको मिला है यहाँ पर सेवेंटीन अपॉन थर्टीन, यानी कुछ इस तरह से अब हमारा ये रह गया है। ओके, अब कुछ इस तरह से ये रह गया है। अब इसको हम लोग आगे सॉल्व करेंगे, यानी one upon seventeen upon thirteen. आप लोग ये नोट डाउन करते जाइए तो आपको स्टेप वाइज स्टेप समझ में आते जाएगा। तो देखिए अब क्या बच गया हमारा यहाँ पर, अगर हम सवाल के थ्रू जाए तो एक्स प्लस ये जो ऊपर का वन था ये अभी तक बच गया क्योंकि हम नीचे से ऊपर की तरफ सॉल्व कर रहे थे तो वन बच गया। अब ये पूरा के पूरा हमने नीचे का सॉल्व कर लिए, पूरा के पूरा हमने सॉल्व कर लिए। तो ये सॉल्व करने के बाद हमारे पास कितना बचा, क्या बचा हमारे पास, सेवेंटीन अपॉन थर्टीन बचा। One upon seventeen upon thirteen यहाँ पर बच गया। अब सेम यही करना है, ये जो सेवेंटीन अपॉन थर्टीन है इतना one upon seventeen upon thirteen, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए ये जो सेवेंटीन अपॉन थर्टीन है ना वो हमको यहाँ पर बाजू में लेकर आना है और मल्टीप्लाई। ये अपॉन का मतलब या बटे का मतलब क्या होता है, तकसीम। तो जब हम इनकी जगह चेंज कर रहे हैं तो उसका उल्टा अमल करेंगे, यानी आ जाएगा एक एक ज़रब तेरह बटे सत्रह। किस तरह से आएगा ये, एक ज़रब तेरह बटे सत्रह, यानी अब हमको क्या मिल गया यहाँ पर तेरह बटे सत्रह मिल गया, क्योंकि एक से ज़रब देने के बाद तो वही जवाब आएगा, यानी हमको यहाँ पर मिला ये तेरह बटे सत्रह। ओके, तो ये तेरह बटे सत्रह मिल गया हमको अभी। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, ये जो पूरा है अब ये पूरा के पूरा हमारा सॉल्व हो गया। ओके, ये पूरा के पूरा सॉल्व होने के बाद हमको क्या मिला, यहाँ पर मिला हमको तेरह बटे सत्रह। अब हम सवाल की तरफ वापस जाते हैं। देखिए ये सवाल की तरफ अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर हमारा x था, ये पूरा बॉक्स सॉल्व करने के बाद हमको मिला था तेरह बटे सत्रह और यहाँ पर बराबर है चार, बराबर में क्या है यहाँ पर, बराबर है यहाँ पर चार है यहाँ पर बराबर में। ओके, तो अब ये इस तरह से हो गया, तो अब इस तरह से हमको हासिल हो गया। अब इसको सॉल्व करना बहुत ही आसान है। कैसे, देखिए अभी यहाँ पर आया हमारा x plus थर्टीन अपॉन सेवनटीन बराबर है यहाँ पर चार। कुछ इस तरह से हासिल हुआ क्योंकि ये वाला पूरा हमने सॉल्व करने के बाद हमको स्टेप वाइज स्टेप हमने सॉल्व किए तो हमको यहाँ पर थर्टीन अपॉन सेवनटीन यानी तेरह बटे सत्रह मिला। अब यहाँ पर देखिए एक्स की वैल्यू हमको मालूम करनी है तो हम क्या करेंगे, एक्स को यही रहने देंगे बराबर ये जो तेरह बटे जो सत्रह है इसको हम चार की तरफ लेकर जाएंगे। तो यहाँ पर ये जमा में है तो चार के साथ तफरीक हो जाएगा, चार तफरीक तेरह बटे ये आ जाएगा हमारा सत्रह बराबर। अब वही अमल करना है, इसके नीचे कुछ नहीं है मतलब हमको क्या करना है, इसके नीचे एक समझना है हमको। अब इसके नीचे एक सब समझेंगे मतलब ये आ जाएगा, इनका तिरछा ज़रब देंगे तो इसको हम देंगे तिरछा ज़रब देंगे तो ये आएगा सेवेंटीन इंटू फोर। तो सेवेंटीन इंटू फोर करने करेंगे अगर हम बराबर, उसके बाद यहाँ पर माइनस लेंगे थर्टीन इंटू वन और अपॉन में लेंगे सेवेंटीन वन ज़ा सेवेंटी। कुछ इस तरह से करेंगे, फिर से करके बताती हूँ मैं। यहाँ पर आया हमारा वन एक्स प्लस सॉरी यहाँ पर आया हमारा एक्स प्लस तेरह बटे सत्रह बराबर चार। इसको हमने लिए एक्स बराबर चार माइनस तेरह बटे सत्रह। अब इनका तिरछा ज़रब करेंगे तो सत्रह चौक मैं डायरेक्टली कर देती हूँ, यह आता है सिक्सटी एट माइनस यहाँ पर थर्टीन वन ज़ा थर्टीन यानी तेरह एक तेरह, और फिर इनको ज़रब देंगे तो सत्रह एक सत्रह, कुछ इस तरह से ये हमारा आ गया। अब इसके बाद हम लोगों को क्या करना है, तो ये इस तरह से हासिल हुआ sixty eight minus thirteen upon seventeen. अब इनकी अगर हम माइनस करते हैं तो इनकी माइनस करने के बाद हमको कितना आता है, देखिए सिक्सटी एट क्या हासिल हुआ था हमको, sixty eight minus thirteen upon कितना हासिल हुआ था हमको यहाँ पर सेवनटीन, एक्स बराबर। अब इनकी माइनस अगर हम लोग करते हैं तो इनकी माइनस करने के बाद हमको मिलता है यहाँ पर फिफ्टी फाइव अपॉन सेवनटीन। अब इनकी तकसीम अगर हम करते हैं, आप करके देख सकते हैं, तो ये आ जाएगा थ्री अपॉन टू, कुछ आगे आता है इसका जवाब। तो ऑप्शन में देखिए थ्री है, फोर है, फाइव है और नन ऑफ दीज है। तो अगर हमको अप्रॉक्सीमेट वैल्यू अगर पूछी गई होती कि अप्रॉक्सीमेट वैल्यू इसकी क्या आएंगी, अप्रॉक्सीमेट का क्या मतलब होता है कि नज़दीकी वैल्यू, तो इसके नज़दीकी वैल्यू हम यहाँ पर तीन सिलेक्ट कर सकते थे, लेकिन अप्रॉक्सीमेट यहाँ पर नहीं कहा गया है। यहाँ पर हमको एक्स बराबर क्या आएगा ये पूछा गया है। तो थ्री अपॉइंट टू यहाँ पर हमको कहीं भी नज़र नहीं आ रहा है, इसलिए इसका जवाब क्या आ जाएगा, नन ऑफ दीज आ जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आता है आपको समझ में तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको किसी और तरीके से समझाने की कोशिश करूँगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।